हेलो दोस्तों, नमस्कार। MCC CLASSES में साथियों आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं Madhya Pradesh ke rashtriy udyan। ठीक है दोस्तों, क्या पढ़ने वाले हैं? Madhya Pradesh ke rashtriy udyan, जो कि वर्तमान में टोटल 12 राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो सभी को ये नक्शे के माध्यम से मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आप अच्छे से इसको याद कर सकते हैं दोस्तों। तो ट्रिक के माध्यम से हम इसको पढ़ेंगे, तो जल्दी से प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए अपने साथियों के साथ। तो बात करते हैं दोस्तों, सबसे पहले बात आती है, अब सबसे लेटेस्ट की हम बात करते हैं दोस्तों को कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है। ठीक है, और सबसे पहले कौन सा था वो भी हम जानकारी में ले लेंगे। तो बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले श्योपुर, यहाँ पे श्योपुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, आप नक्शे में देख सकते हैं मध्य प्रदेश के नक्शे में। ठीक है, तो श्योपुर में आता है दोस्तों कुनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा आता है दोस्तों? कुनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान आता है। और जो कुनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान बना, मतलब राष्ट्रीय उद्यान ये 2018 में बना, 28 दिसंबर 2018 को ये पारित हो गया था। ठीक है, कैबिनेट में। फिर मैं बात करूंगा इसकी स्थापना हुई थी 1981 में। अब कैसे याद रखना, शो की मैंने बात करी, शो यानी कि किसी चीज़ के लिए अपन बोलते हैं भी आप शो हो क्या, ये देने के लिए लेने के लिए, तो अपन बोलते हैं हाँ साहब हम शो हैं। ठीक है, तो उसी से याद रख लेना श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है कुनो। मैंने बोला आप शो हो तो क्या शेर को पाल लोगे, तो उसने बोला भैया शेर कहाँ से पाल लेंगे, बिल्ली पालने के भी नहीं है अभी तो, तो अब शेर कहाँ से पाल लेंगे। तो बात करेंगे, मैंने बोला कौन पालेगा, कौन पालेगा मतलब शेर को, तो कौन पालेगा, तो याद रखना कुनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान ये श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है। स्थापना इसकी 1981 में हुई थी और ये राष्ट्रीय उद्यान बना दोस्तों 2018 में। इससे पहले वन्य जीव अभ्यारण्य की गिनती में आता था। ठीक है, एशियाई शेरों को जो आपके गिर राष्ट्रीय उद्यान है, गुजरात का गिर राष्ट्रीय उद्यान, वहां से यहाँ पे शेरों, बब्बर शेरों को लेके आए, इस कारण से यहाँ पे राष्ट्रीय उद्यान इसको बनाया गया। ठीक, तो ये एक चीज याद हो गई। दूसरी बात करी शिवपुरी की। ठीक है, तो शिवपुरी में दोस्तों माधव राष्ट्रीय उद्यान है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है? माधव राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो ये नेशनल हाईवे पे स्थित है माधव राष्ट्रीय उद्यान, ये भी आपको याद रखना है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट में? शिवपुरी में। तो शिवपुरी में क्या है दोस्तों? माधव। तो माधव राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ अंठावन में ये बना है दोस्तों। कब राष्ट्रीय उद्यान कब बना? उन्नीस सौ अंठावन। अब बात करते हैं दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, इससे 100 साल बाद की बात करेंगे तो उन्नीस सौ सत्तावन आ जाएगा, और एक साल हमने बढ़ा दिया याद करते करते, क्योंकि वैकेंसी आ नहीं रही थी, हमने एक साल बढ़ा दिया। ठीक है, ऐसे याद रख लेना। तो शिवपुरी में है माधव राष्ट्रीय उद्यान, जो कि कब बना? उन्नीस सौ अंठावन में राष्ट्रीय उद्यान बना, ये चीज बता रहा हूं मैं। ठीक है, फिर बात करूंगा मैं भोपाल में। भोपाल में आप सब लोग जानते होंगे वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि 1979 में बना था, यानी कि उन्नीस सौ उनासी। अगर मेरे 80% बनते ट्वेल्थ में तो मेरे को लैपटॉप मिलता। मेरे कितने रह गए भैया? नाइन, मतलब 79% मेरे रह गए। और कहाँ पे मिलता मेरे को लैपटॉप? भोपाल में मिलता। ठीक है, तो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि उन्नीस सौ उनासी में बना है दोस्तों।
ठीक है, फिर आता है धार, यहाँ पे धार डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, तो धार में दोस्तों जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान या डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, कोई बात नहीं, जीवाश्म या डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान हम बोलते हैं, 2010 में बना। मैंने बोला दस रुपये दे दो भैया, नहीं तो क्या करूंगा मैं, बस, है ना, तो क्या करूंगा बस। और बस में क्या है दोस्तों, धार धार हथियार, कई बार लूटा मारी हो जाती है ना, आपने देखा होगा पुराने जमाने में, अब अब तो कुछ होता नहीं है। तो दस रुपये यानी कि बस, दस में क्या आ गया, बस आ गई, यानी कि क्या आ गया, धार आ गई। तो धार में है दोस्तों जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान या डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, कहाँ पड़ता है, 2010 में इसकी स्थापना हुई। ठीक है, तो 10 में क्या लाए, धार लाए, किसके लिए, डायनासोर के लिए। ठीक, अगला आता है दोस्तों खंडवा। खंडवा की मैंने बात करी तो खंडवा में क्या हो जाएगा, खंडवा में है ओंकारेश्वर, ये जानते होंगे अपन घूमने जाते हैं ओंकारेश्वर मंदिर, तो खंडवा डिस्ट्रिक्ट में है ओंकारेश्वर, तो वहीं पे आपको याद रखना है ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान। और मैं ना खंडवा चार बार चला गया दोस्तों, कितनी बार चला गया, चार बार। तो 2004 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक, कितने पढ़ लिए अपन ने, बात करता हूं मैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांच हम पढ़ चुके। ठीक है, बाकी इधर की साइड हम देखते हैं। ठीक, मैं साथ में आपको प्रोजेक्ट टाइगर भी बताऊंगा दोस्तों कि कौन कौन सी जगह प्रोजेक्ट टाइगर है, कितने जगह है, ठीक है, उस पर भी बात करेंगे। अब आता है पन्ना और छतरपुर, जो डिस्ट्रिक्ट है दोस्तों इसकी बॉर्डर पे, यानी कि पन्ना और छतरपुर दोनों में पड़ता है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो पन्ना और छतरपुर नक्शे में देखेंगे तो छतरपुर और पन्ना आपको पास मिलेगा, उसी से आपको याद रखना है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। कब बना ये, उन्नीस सौ इक्यासी में बना। अब रेड कलर में मैंने पीटी लिख रखा है, यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर है इसकी, ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो पन्ना पन्ना उन्नीस सौ इक्यासी। अब मैंने क्या किया, फर्स्ट ईयर में जब आया ना मैं, तो मेरे भाई, मेरा जो भाई था वो ट्वेल्थ क्लास में था, मैंने बोला तू लैपटॉप ले लेना, मेरे तो सेवेंटी नाइन परसेंट बने थे, तेरे को कितना बनाना भैया, इक्यासी बनाना है, तो पन्ना पढ़ तू, क्या पढ़, पन्ना पढ़, ठीक है। फिर आता है दोस्तों सीधी और सिंगरौली में पड़ता है संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा पड़ता है, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान, यानी कि संजय गांधी बिल्कुल कैसे थे, सीधे थे, ठीक है, सीधे, और ठीक है, और सिंगरौली याद रखना है। इन्होंने बहुत पढ़ाई की और ये भी उन्नीस सौ मतलब इक्यासी परसेंट इन्होंने बनाए, तो उन्नीस सौ इक्यासी इनका याद रख लेना। प्रोजेक्ट टाइगर की बात करता हूँ, दो हज़ार आठ में इनको प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया, किनको, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान को। फिर आता है उमरिया, उमरिया में पड़ता है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। इसकी स्थापना उन्नीस सौ मतलब ये राष्ट्रीय उद्यान बना उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है, कब बन गया, अड़सठ में। तो उम्र बीत जाती है, लगभग अड़सठ साल के हो गए तो क्या बीत गई, उम्र बीत गई, तो उम्र बीत गई। और याद रखना उम्र को कोई अपन क्या कर सकते, बांध नहीं सकते, तो उम्र को कोई बांध नहीं सकता, तो उससे याद रखना। प्रोजेक्ट टाइगर जब शामिल हुआ, ये किया गया उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। Then इसके बाद आता है दोस्तों डिंडोरी। तो डिंडोरी ये भी एक जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है। जिस प्रकार धार पड़ा था, धार में अपना डायनासोर जीवाश्म, उसी प्रकार से जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी में पड़ता है, जो कि उन्नीस सौ अड़सठ में बना था, ठीक है। अब अड़सठ वाले दो हो गए अपने, एक उमरिया और एक डिंडोरी, ठीक है। अब डिंडोरा मत पीटो उमर के साथ, ठीक है, ऐसा याद रख लेना, डिंडोरा एंड डिंडोरी, उमरिया यानी कि उमरिया। फिर आता है मंडला। मंडला में आप जानते होंगे साथियों मेरे ख्याल से कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, जिसकी स्थापना यानी कि ये आपका शामिल हुआ राष्ट्रीय उद्यान में उन्नीस सौ पचपन में। कब हो गया था, उन्नीस सौ पचपन में। तो एक चीज अपने को यहाँ पे याद रखना है। अब बात करता हूं मैं पीटी यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर में उन्नीस सौ चौहत्तर में ये शामिल किया गया था, तो ये आपको ऐसे याद रख लेना है, ठीक। देन उसके बाद आता है दोस्तों अपना, फिर आता है छिंदवाड़ा सिवनी और महाराष्ट्र तक फैला हुआ है, जो है पेंच राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों? पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ये हुआ उन्नीस सौ अस्सी में बना रा-, राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, या उन्नीस सौ तिरासी, आप थोड़ा इसको कंफर्म कर लीजिएगा क्योंकि मैंने दो जगह आपको ये बता दिया है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ प्रोजेक्ट टाइगर में उन्नीस सौ बानवे में ये शामिल किया गया, ठीक। ये आपके यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। अब आता है यहाँ पे होशंगाबाद। होशंगाबाद में आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। होशंगाबाद में जानते हैं ना, होशंगाबाद में नर्मदा नदी निकल रही है, वहीं से आपके क्या क्या है दोस्तों, दो चीजें निकलती, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान और विंध्याचल, सतपुड़ा और विंध्याचल पर्वत के बीच में नर्मदा नदी निकल रही है, और नर्मदा नदी होशंगाबाद जिले से भी निकल रही है, तो ये भी उन्नीस सौ तिरासी में बना और प्रोजेक्ट टाइगर में उन्नीस सौ निन्यानवे में यह शामिल किया गया था, ठीक है दोस्तों। तो इतनी सारी चीजें अपनी हो गई है। अब मैं आपको आगे चल के बता देता हूं कि बात करते हैं जो सिर्फ आपके प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, तो प्रोजेक्ट टाइगर में कौन-कौन से शामिल है उन पे हम चर्चा करते हैं दोस्तों। तो टोटल मिला के आपके दोस्तों सात है ना, सात जगह ऐसी है जो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, ठीक है। कितनी जगह शामिल है? सात जगह। अब सात जगह आपकी प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है तो कौन-कौन सी है वो मैं आपको बता देता हूं एक बार, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे प्रोजेक्ट टाइगर में इस शामिल जो हुआ था वो हुआ था कान्हा किसली। यहाँ पे मैं लिख देता हूं दोस्तों कि ये कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान अपन ने देखा दोस्तों कहाँ पड़ता है, ये मंडला जिले में पड़ता है। कब शामिल हुआ? उन्नीस सौ चौहत्तर में ये शामिल हो गया। एक चीज यहाँ पे हो गई। देन इसके तुरंत बाद जो शामिल हुआ वो था दोस्तों आपका उन्नीस सौ चौहत्तर में, ठीक है। ये तो उन्नीस सौ चौहत्तर वाला मैंने बता दिया, उन्नीस सौ अपन बानवे की मैं बात करता हूं दोस्तों, तो उन्नीस सौ बानवे का यह आ जाएगा, यानी कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। पेंच हो गया राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ बानवे में ये शामिल हो गया, ठीक है। बानवे के जस्ट बाद दोस्तों तिरानवे आता है, क्या आता है? तिरानवे। तो तिरानवे में उमरिया, उमरिया में कौन सा हो जाएगा आपका? बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ तिरानवे में शामिल हुआ, ठीक है। एक कौन कौन से हो गए? एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया। अब बात करेंगे चौथे नंबर पे, तो चौथे नंबर पे अपना हो जाएगा पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। पन्ना हो जाएगा उन्नीस सौ चौरानवे। मैं ट्रिक से आपको बताऊंगा कैसे आपको याद रखना है, ठीक है, इसलिए मैं लिख रहा हूँ। फिर हुआ था आपका होशंगाबाद, तो होशंगाबाद यानी कि सतपुड़ा में लिख दूंगा, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में शामिल, ठीक है, अंठानवे निन्यानवे बोलते हैं लगभग इसको, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच हो गए। छठा है दोस्तों अपना, छठा है संजय, छठा हो गया आपका संजय। मैंने बताया सात है, तो सात में एक राता पानी, ये वन्यजीव अभ्यारण्य है दोस्तों, तो इसको आपको याद रखना है, वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। तो ये दो हज़ार दस में शामिल हुआ। अब कान्हा उन्नीस सौ चौहत्तर में हो गया, फिर बानवे, तिरानवे और चौरानवे तीनों एक साथ याद रख लेना है। फिर निन्यानवे में आपका सतपुड़ा हो गया, संजय हो गया आपका दो हज़ार आठ में, संजय राष्ट्रीय उद्यान दो हज़ार आठ में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ, और रातापानी जो राइस वो है वो आपका दो हज़ार दस में हुआ। ये जो लिस्ट है टोटल, ये छह तो राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पे और एक आपका वन्यजीव अभ्यारण्य है। तो टोटल मिला के सात तो आपके प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, आपको ये चीजें याद रखना है, ठीक है।
अब आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए दोस्तों, ताकि आपको एक बार अच्छे से ये चीज़ें क्लियर हो जाए। थोड़ा अंधेरा है, थोड़ा लाइट चली गई साथियों, बाकी आप एक बार इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको थोड़ा प्रयास कीजिए याद करने का, ठीक है। अगली मैं कुछ चीज़ें और बताता हूँ इसके साथ ही आपको। आगे बात करते हैं दोस्तों, आपका कूनो पालनपुर राष्ट्रीय उद्यान की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये आपको पता है कहाँ पे है, श्योपुर में। यह पहले वन्यजीव अभ्यारण्य था साथियों, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में यहाँ गुजरात के गिर से बब्बर शेरों को लाया जाएगा, ठीक है। ऐसा कभी से चल रहा था लेकिन अभी तक लेके नहीं आ पाए थे क्योंकि वहाँ की डिमांड थी कि इसे राष्ट्रीय उद्यान बनाया जाए, ठीक है। फिर इसको राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया। कब बनाया गया? तो ये राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया 28 दिसंबर 2019 को इसको राष्ट्रीय उद्यान के रूप में दर्जा दिया गया। ये पहले अभ्यारण्य था जो इसकी स्थापना 1981 में हुई थी, ये आपको याद रखना है। इसका क्षेत्रफल लगभग दोस्तों चार सौ पचास दशमलव उनचालीस किलोमीटर स्क्वायर है या फिर तीन सौ चौवालीस किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। ये लगभग थोड़ा इसलिए है क्योंकि ये पहले आपका थोड़ा बहुत हल्का सा जो पार्ट है, टोटल मिला के आपका ये पार्ट है जो राष्ट्रीय उद्यान है, इसमें से हल्का फुल्का आपका जो है राजस्थान में भी जाता है, ठीक है। तो इसलिए जो एमपी में आता है वो है तीन सौ चौवालीस दशमलव अड़सठ किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ अभ्यारण्य क्या चीज़ होती है। तो अभ्यारण्य में क्या होता है दोस्तों, एक प्रकार की प्रजाति मिलती है जिसमें उसका संरक्षण किया जाता है, ठीक है। और राष्ट्रीय उद्यान में क्या अलग अलग प्रजातियां भी इसमें मिल जाती है दोस्तों। तो हाँ, सभी प्रकार के रहते हैं लेकिन इनकी भी अलग अलग इलाकों में ये चीज़ें रहती हैं। तो दोस्तों प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर कुछ गड़बड़ आपको लगता है, किसी प्रकार से त्रुटिवश अगर होता है हमसे, तो इसको आप कमेंट में आप हमें करके बता सकते हैं। धन्यवाद साथियों।